T20 World Cup के सुपर 12 राउंड में पहले दिन हुए दो बेहतरीन मुकाबले, जहां पर पहली भिड़ंत में न्यूजीलैंड ने डिफेंडिंग चैंपियंस ऑस्ट्रेलिया को चटाई धूल और 11 साल बाद ऑस्ट्रेलिया में जीता कोई मुकाबला, जबकि दूसरे मैच में England ने किया अफगानिस्तान का सुपड़ा साफ, जिसके बाद T20 World Cup का Points Table हो चुका है और भी दिलचस्प और टूर्नामेंट में चढ़ गया है एक्साइटमेंट का डबल डोज। जहां पर अगर टूर्नामेंट के पहले दिन के मुकाबलों के बाद Points Table पर नजर डालें तो सिडनी में मेजबान और गत विजेता ऑस्ट्रेलिया को नवासी रनों से करारी हार थमाकर न्यूजीलैंड ने शानदार तरीके से वर्ल्ड कप का आगाज कर दिया है और किन एंड कंपनी ने पहले ही मैच में इस टूर्नामेंट को पूरी तरीके से खोल के रख दिया है, जहां पर अब ग्रुप ए से सभी छह टीमों के लिए आगे बढ़ने की संभावनाएं बन गई हैं। फिलहाल न्यूजीलैंड पहला मुकाबला बड़े अंतर से जीतने के कारण अंक तालिका में शिखर पर अपनी स्थिति मजबूत कर चुका है और उनका नेट रन रेट भी प्लस फोर पॉइंट फोर फाइव का हो चुका है, जबकि अपने ही घर पर ऑस्ट्रेलिया एक शर्मनाक हार का शिकार हुई है और नेगेटिव 4.45 के खराब नेट रन रेट के साथ ऑस्ट्रेलिया की टीम बिल्कुल आखिरी पायदान पर लटक गई है। दूसरी तरफ अफगानिस्तान से मुकाबला जीतकर England ने भी Points Table में अपना खाता खोल दिया है, लेकिन अपने नेट रन रेट को बेहतर करने का मौका England ने दोनों हाथों से नहीं भुनाया, जिसके चलते इंग्लिश टीम न्यूजीलैंड के बाद दो अंकों के साथ दूसरे पायदान पर पहुंची है, जबकि अफगानिस्तान टेबल में पांचवें पायदान पर खिसक गया है। वहीं इस ग्रुप में श्रीलंका और आयरलैंड की टीमों के बीच में आपस में कल मुकाबला होना है और दोनों ही टीमें इस मुकाबले के साथ अपने अभियान की शुरुआत करेंगी। उधर ग्रुप टू में कल इस वर्ल्ड कप का सबसे बड़ा मुकाबला खेला जाना है, जहां पर भारत के सामने पाकिस्तान की चुनौती होगी और इनमें से जो भी टीम मुकाबले को अपने नाम करती है उसके लिए आगे टूर्नामेंट में सफर आसान हो सकता है, जबकि दूसरे के लिए यहां से वापसी की राह थोड़ी मुश्किल जरूर हो जाएगी, क्योंकि इस ग्रुप में साउथ अफ्रीका की टीम भी मौजूद है, जिसे टूर्नामेंट का डार्क हॉर्स कहा जाता है और इसकी पूरी संभावना है कि इन्हीं तीन टीमों में से कोई दो ग्रुप टू सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करता हुआ नजर आएगा। ऐसे में दोस्तों, आपके हिसाब से क्या लगता है कौन सी चार टीमें T20 World Cup के सेमीफाइनल में पहुंचने में कामयाब होंगी? हमें अपने जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।